आज मैं आपको एक कहानी के माध्यम से बताने जा रहा हूँ हमारी जिन्दी में जो समस्याइं आती हैं उसे कैसे छुटका रहा पाएं उसका क्या उपाय है यह है ग्यान की बात यूटूब चैनल किसी सहर में एक आदमी प्राइवेट कमपनी में जॉब करता था वो अपनी जिन्दी से खुस नहीं था हर समय वो किसी ने किसी समस्या से परिसान रहता था एक वार सहर से कुछ दोड़ी पर एक महात्मा का काफिला रुका सहर में चारों और उन्हीं के चर्चा थी बहुत से लोग अपनी समस्या लेकर उनके पास पहुँचने लगे उस आदमी ने भी महात्मा के दर्सन करने का निश्चे किया छुटी के दिन सुव सुव ही उनके काफिले तक पहुँचा बहुत इंतजार के बाद उसका नंबर आया वह बाबा से बोला मैं अपने जीवन से बहुत दुखी हूँ हर समय समस्या मुझे घेरी रहती है कभी ओफिस की टेंसन रहती है तो कभी घर पर अनबन हो जाती है और कभी अपने सिहत को लेकर परिसान रहता हूँ बाबा को यह ऐसा उपाय बताईए कि मेरे जीवन से सभी समस्याएं खत्म हो जाए और मैं चैन से जीश हो बाबा मुस्कुराए और बोले आज बहुत देर हो गई है मैं तुम्हारे प्रसन का उत्तर कल सुबद हूँगा लेकिन क्या तुम मेरे एक छोटा सा काम करोगे हमारे काफिले में सौ उट है मैं चाहता हूँ कि आज रात तुम इनका ख्याल रखो जब सौ के सौ उट बैठ जाएं तो तुम भी सो जाना ऐसा कहते हुए महात्मा अपने तंबू में चले गया अगली सुबा महात्मा उस आदमी से मिले और पूछा तुम्हें नीन तो अच्छे से आई न वो दूखी होते हुए बोला कहां बाबा मैं तो एक पल भी नहीं सो पाया मैंने बहुत कोसिज की पर मैं सभी उटों को नहीं बैठा पाया कोई न कोई उट खारा हो ही जाता है बाबा बोले कल रात तुमने अनुहव किया कि चाहे कितने भी कोसिज कर लो सारे उट एक साथ नहीं बैठ सकते तुम एक को बैठाओगे तो कहीं और दूसरा खारा हो जाएगा इसी तरह तुम एक समस्या का समधान करोगे तो किसी कारण बस दूसरी समस्या खड़ी हो जाएगी जब तक जीवन है ये समस्या तो बन ही राती है कभी कम तो कभी ज़्यादा तो हमें क्या करना चाहिए उस आदमी ने जिक्यासा बस पूछा तो बाबा ने बोला इन समस्याओं के बाबजूद जीवन का अनंद लेना सिको कल रात क्या हुआ कई उट रात होते होते खुदी खुदी बैठेगे कई तुमने अपने पर्यास से बैठा दी है बहुत से उट तुम्हारे पर्यास के बाद भी नहीं बैठे और बाद में तुमने पाया है कि उनमें से कुछ खुदी बैठेगे को समझे समस्याओं भी ऐसी होती है कुछ तो अपने आप खत्म हो जाती है कुछ को तुम अपने पर्यास से हल कर लेते हो कुछ तुम्हारे बहुत कोसिस करने पर भी हल नहीं होती ऐसी समस्याओं को समय पे छोड़ दो, उचित समय पर वे खुद ही खत्म हो जाती है, जीवन है तो समस्याओं रहेंगे ही रहेंगे, पर इसका ये मतलम नहीं कि तुम दिन रात उनहीं के बारे में सूचते रहो, समस्याओं को एक तरफ रखो और जीवन का अनन दलो तो इस कहानी से हम ये सीख मिलती है, कि अगर हमारे जीवन में जो समस्याओं हैं, हमेशा उसके बारे में नहीं सूचते रहना चाहिए, क्योंकि हर समय समस्याओं के बारे में अगर आप सूचते रहेंगे, इससे आपका कुछ भला नहीं होगा, क्योंकि बहुत बार हम उन बा बात यूट्यूब चैनल अगर आप इसी तरह की ग्यान वर्थी जनकरिया जानना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें